Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर करूँगी कटहल की सूखी भाजी का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग कटहल से ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं, लेकिन इस तरीके का कटहल की सूखी सब्जी एक बार बना के देखिए, रोटी के साथ, पराठे के साथ, ऐसा फिर राइस के साथ भी बहुत बढ़िया सा लगेगा खाने में। सिंपल तरीके से बना के दिखाएंगे, घर का मसाला यूज़ करके बहुत ही परफेक्ट ही कटहल की सूखी भाजी बनेगा। बहुत ही सिंपल और सरल तरीके से चलिए फिर एक कटहल का सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने इस तरीके का कटहल को काट लिया। कटहल जितना कोली होगा उतना बढ़िया सा टेस्टी सब्जी बनता है। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा बड़ा बड़ा टुकड़ा में कटहल को काट लिया। अभी मैंने देखिए कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया। पानी में डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक। अभी इस पानी को थोड़ा सा ढक के उबाल आने तक वेट करते हैं। तो देखिए अभी थोड़ी देर में अच्छी तरह से पानी में उबाला गया। अब मैंने इस काटा हुआ कटहल को डाल देती हूँ। आप चाहे तो कुकर में डाल के भी इसको कटहल को पका सकते हैं, लेकिन कुकर में डाल के अगर कटहल को पकाएंगे तो कटहल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। कढ़ाई में डाल के भी बहुत आसानी से कटहल को पका सकते हैं। अभी ढक के कम से कम और भी दस मिनट तक पकाती हूँ, यानी जब तक अच्छी तरह से कटहल सॉफ्ट नहीं हो रहा है। अगर कोली वाला कटहल होगा तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो देखिए कटहल जो है सॉफ्ट हो गया। अब मैंने इस कटहल को पानी से अलग कर देते तो इस तरीके से जो छेद वाला थाली होता है इसमें डाल दिया कटहल को और थोड़ी देर तक तो ऐसा ही पानी पूरा निकाल लेते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से कटहल पक गया। इस तरीके से कटहल को पकाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। अब मैंने कढ़ाई में डाल देती हूँ एक चम्मच जैसा सरसों की तेल। आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा खड़ी मसाला डाल देते हैं, जैसे तेज़पत्ता, लौंग, दालचीनी और थोड़ा सा मैंने इलायची डाली हो। अच्छी तरह से ये खड़े मसाला भुनने के बाद मैंने डाल देती हूँ एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी थोड़ी देर तक भून लेते हैं। अच्छी तरह से जब तक प्याज सॉफ्ट हो रहे हैं तब तक इसको भुनना है। तो देखिए अच्छी तरह से प्याज सॉफ्ट हो गया, कलर भी चेंज हो गया। अब मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद भी इसको थोड़ी देर तक भून लेते हैं ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चा टेस्ट है वो हट जाएगा। अच्छी तरह से प्याज, अदरक लहसुन सब भूनने के बाद मैंने डाल देती हूँ टमाटर पेस्ट। मैंने कच्चा वाला जो टमाटर उसको इस तरीके से ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया। आप चाहे तो मिक्सर पॉट में डाल के भी पेस्ट बना सकते हैं। मैंने एक बड़ा साइज़ का जो टमाटर है इसको इस तरीके से पेस्ट बना लिया। टमाटर का पेस्ट डालने के बाद और भी कम से कम दो मिनट तक तो अच्छी तरह से मसाला को भुनेंगे। मसाला जितना बढ़िया सा भुनेंगे उतना परफेक्ट ये सब्जी बनेगा। तो देखिए अच्छी तरह से मसाला भुन गया। अब मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर यहाँ पे डाल ली आधा चम्मच जैसा किचन किंग मसाला। ये घर का बना हुआ किचन किंग मसाला, आप चाहे तो धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन किचन किंग मसाला में सब रहता है तो इसीलिए मैंने धनिया जीरा पाउडर अलग करके नहीं डाली। अब मैंने थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दिया कलर बढ़िया सा लाने के लिए।
अच्छे तरह से सब मसाला वगैरह भून गया। अब मैंने डाल देती हूँ दो से तीन चम्मच जैसा फेंटा हुआ दही। दही ज़रूर डालना है, परफेक्ट बढ़िया सा टेस्ट आएगा एक कटहल का सूखी भाजी में। दही डालने के बाद इसको और भी थोड़ी देर तक पकाती हूँ। मसाला को बढ़िया सा परफेक्ट भूनना है। अच्छी तरह से मसाला भुनेंगे तो इसका टेस्ट बढ़िया सा परफेक्ट आएगा। तो देखिए थोड़ी देर में अच्छी तरह से मसाला भुन गया। अब मैंने ये उबला हुआ जो कटहल था वो डाल देती हूँ। पानी वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, लेकिन थोड़ा सा टाइम लेकर इसको अच्छी तरह से भूनना है ताकि मसाला का जो टेस्ट है कटहल के अंदर आ जाएगा। स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं। एक बात का ज़रूर ध्यान रखना, कटहल जब मैंने पकाई थी तब थोड़ा सा नमक डाली थी, तो इसलिए ज़्यादा नमक नहीं डाली हूँ। अभी थोड़ी देर तक इसको कवर कर लेते हैं ताकि मसाला वगैरह का जो फ्लेवर है अच्छी तरह से कटहल के अंदर आ जाएगा। ऐसे तो नॉर्मली कटहल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए, ज़्यादा देर तक इसको पकाने का ज़रूरत नहीं है। लास्ट में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ, थोड़ा सा गरम मसाला और डालूंगी आधा चम्मच जैसा देसी घी। सच मानिए कटहल का जो ये वाला सूखी भाजी है बहुत ही टेस्टी बनता है। नॉर्मली हम लोग ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं, लेकिन इस तरीके से ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। ज़्यादा कुछ मसाला वगैरह नहीं डालेंगे, लेकिन इस तरीके से बना के देखिए, थोड़ा सा टाइम लेकर कटहल को भूनना है, परफेक्ट इसका कलर भी आएगा, टेस्ट भी बढ़िया सा आएगा। तो इस तरीके से कटहल का सब्जी सर्व कीजिए, रोटी के साथ, पराठे के साथ, ऐसा फिर राइस के साथ भी बढ़िया सा लगेगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।